Hello friend, welcome back my YouTube channel Roshni की पाठशाला। आज के इस क्लास में हम देखेंगे घटनाचक्र का सत्ताईसवां क्लास जीव विज्ञान का हम देख रहे हैं, ठीक है। आज हम देखेंगे सत्ताईसवां चैप्टर, जिसमें हम देखेंगे पादपों में होने वाले प्रमुख रोगों के बारे में। पादपों में बैक्टीरिया, वायरस, फंगई और पैरासाइट्स के द्वारा रोग होते हैं, जिससे जो है पादप इन्फेक्शन होते हैं और जो है कमजोर होके मर जाते हैं, ठीक है। तो उसके बारे में हम देखेंगे और कौन कौन से जीवाणु या फिर कवक जो है कौन सा डिजीज कॉज करते हैं उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। उसके बाद एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। फ्रेंड, अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं और आपने प्रीवियस क्लासेस नहीं देखा है तो जाकर घटना चक्र वाले प्लेलिस्ट में जरूर देख लीजिएगा। इतने सारे चैप्टर्स जो है करा दिए गए हैं जो कि आपके आगामी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि साइंस से संबंधित काफ़ी क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं पौधों में होने वाले प्रमुख जीवाणु जनित रोगों की अगर हम बात करें तो आलू का यानी कि पोटैटो विल्ट जो डिजीज है, ठीक है, तो ये जो है स्यूडोमोनास सोलेनी सीरम के द्वारा होता है। क्राउन गॉल डिजीज, ठीक है, क्राउन गॉल डिजीज जो है एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन के द्वारा होता है। और ब्लैक रॉट ऑफ कैबेज ये जो है जेंथोसोमा जेंथोमोनास कैम्पेस्ट्रिस के द्वारा होता है। नींबू का कैंकर या सिट्रस जो रोग है, ठीक है, यह जो है जंथोमोनास सिट्री के द्वारा होता है। और पौधे के प्रमुख कवक जनित रोगों की अगर हम बात करें तो गेहूं का काला कीट यानी कि ब्लैक ट्रस्ट ऑफ वीट जो है पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिसाई के द्वारा होता है। और लूज स्मट ऑफ वीट रोग जो है वो होता है स्टीलेगो नर्ड ट्रिटिसाई के द्वारा। आलू की अगेती अंगमारी जो होती है, ठीक है, ये कवक जनित यानी कि कवक से होने वाले रोगों की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो अर्ली ब्लाइट ऑफ पोटैटो की अगर हम बात करें डिजीज की तो अल्टरनेरिया सोलेनी के द्वारा यह रोग होता है। आलू की पचेती या विलंबित अंगमारी जिसको कहा जाता है, ठीक है, ये फाइटोफ्थोरा इन्फेंट इन्फेस्टेंस के द्वारा होता है। और आलू का वाट रोग जो है यह जो है सिनकाइट्रियम एंडो एंडोबायोटिकम के द्वारा होता है, ठीक है, ये फंगस है। मूंगफली का टिक्का रोग जो है आपने देखा होगा, मूंगफली में जो है फंगस लग जाते हैं और पत्तियों में भी जो है वो क्या होते हैं, डॉटेड डॉटेड जो है लगती हैं, ठीक है। तो ग्राउंडनट यानी कि टिक्का डिजीज ऑफ ग्राउंडनट जो है सर्कोस्पोरा पर्सनेटा के द्वारा होता है। गन्ने का लाल गलन रोग जो है आपने गन्ने में जो है लाल कलर का जो है लाइनिंग लाइनिंग आपने देखा होगा, तो यह भी जो है फंगस का रोग है, फंगस द्वारा होने वाला, जो red rot of sugar cane कहा जाता है, किलोटोटाइकम फल्केटम के द्वारा होता है। धान का भूरी पर्ण चित्ती जो है यानी कि brown leaf spot of rice आपने देखा होगा, धान की पत्तियों में जो है आपको ब्राउन कलर में जो है लाइनिंग दिखाई देती होगी, ठीक है। तो यह जो है हेलमिंथोस्पोरिया ओराइजी के द्वारा होता है। अरहर की म्लानी यानी कि विल्ट ऑफ अरहर जो है फ्यूजेरियम उडम के द्वारा होता है। और भिंडी का पीत वर्ण सीरा यानी कि येलो when mosaic रोग जो है विषाणुजन्य रोग है, ठीक है, जो कि सफेद मक्खी इसकी वाहक होती है, यानी कि सफेद मक्खी के द्वारा फैलता है। और तो प्रमुख तत्वों की कमी से होने वाले रोगों की अगर हम बात करें, जो यानी कि इन तत्वों की कमी से जो है रोग होने वाले कौन कौन से रोग होते हैं, चलिए हम जानते हैं। जस्ता या जिंक जो है धान में खैर रोग होता है इसकी कमी से, और जिंक की कमी से मक्का में सफ़ेद कली रोग होती है, और जिंक की कमी से नींबू का लिटिल लीफ रोग होता है, यानी कि इसमें पत्तियां क्या हो जाती है, बढ़ती नहीं है, वो छोटी छोटी रह जाती हैं। और बोरॉन की कमी से होता है फूलगोभी में ब्राउनिंग रोग, और तांबा या कॉपर जो है की कमी से नींबू में डाई बैंक रोग होता है, और मॉलिब्डेनम की कमी से पत्ता गोभी में व्हिपटेल रोग होता है, ठीक है। तो चलिए हम एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो विषाणु संक्रमित कर सकते हैं, तो किन किन को सक, कर सकते हैं? जीवाणु को भी करते हैं, ठीक है। जीवाणु को जो वायरस इन्फेक्शन करता है, ठीक है, तो जीवाणु को इन्फेक्शन जो वायरस करता है उसका नाम क्या है? बैक्टीरियोफेज, ठीक है, मैंने पढ़ाया था। और कवकों को भी इन्फेक्शन करते हैं, पादपों को भी इन्फेक्शन करते हैं, यानी कि विषाणु क्या होते हैं? निर्जीव होते हैं, यानी कि यानी कि उनमें जो है जान नहीं होती है। जब उन लिविंग ऑर्गेनिज्म के संपर्क में आते हैं तो उनके सेल में इन्फेक्शन करके वो क्या करते हैं, अपने आप को मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो ये सब लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है। तो इसमें जो है सभी को वो इन्फेक्शन कर सकता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सही सम्मिलित नहीं है? तो इसमें से सही सम्मिलित कौन सा नहीं है फ्रेंड? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गन्ना, ठीक है, गन्ना का बुकनी रोग, ठीक है, गन्ना का बुकनी रोग जो है यह सही सम्मिलित नहीं है, ठीक है। बुकनी रोग जो है गन्ने से नहीं बल्कि जौ, गेहूं और प्याज, सेब, नाशपाती में होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सम्मिलित नहीं है? तो फसल और बीमारी रोग दिया गया है, इसमें से कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? तो धान जो है हरित बाल, ठीक है, हरित बाल जो रोग है वो धान में नहीं होती है, ठीक है, किसमें होती है? हरित बाल रोग जो है वो बाजरे में होती है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, निम्नलिखित में से एक सही सम्मिलित नहीं है, तो इसमें से सही सम्मिलित कौन सा नहीं है? धान।
धान का उकटा रोग, धान का उकटा रोग जो है ये सही सम्मिलित नहीं है। उकटा रोग जो है वो किसमें होती है? आ, दलहनी फसलों में होती है, ठीक है, दलहनी और तिलहनी फसलों में, जैसे कि अरहर, गन्ना, चना, ये सब में होती है उकटा रोग, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं मक्का में सफेद कली किस तत्व की कमी से होती है? तो मक्का में सफेद कली किस तत्व की कमी से होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जिंक की कमी से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मक्का की पत्तियों के शीर्ष का सफेद होना सूचक है। तो यानी कि मक्का की जो पत्तियां हैं वो शीर्ष में वो सफेद हो जाती हैं, तो इसका सूचक क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जिंक की कमी हो गई है इस कारण से। नेक्स्ट है, पौधे में व्हाइट बर्ड रोग किसकी कमी से होता है? तो किसकी कमी से होता है? जिंक की कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पायरी पायरिला किस फसल का कीट है? तो पायरिला जो है किस फसल का कीट है? गन्ना का, गन्ना फसल का जो है कीट है, जिसमें जो है वो क्या करता है, रस को वो चूसता है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, मूंगफली का अत्यधिक हानिकारक रोग है। तो मूंगफली का अत्यधिक हानिकारक रोग क्या है? टिक्का डिजीज आपने सुना होगा, ठीक है, टिक्का डिजीज ऑफ ग्राउंडनट, ठीक है। तो यह जो है टिक्का डिजीज ऑफ ग्राउंडनट मूंगफली का हानिकारक रोग है, जो कि सर्कोस्पोरा पर्सोनेटा के द्वारा होता है, जो कि एक फंगस है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, सफेद कीट एक महत्वपूर्ण कवक रोग है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सरसों का, ठीक है। सफेद कीट जो है एक कवक के द्वारा होने वाला रोग है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें से कथन कौन सा सही नहीं है? इसमें जो है झूठ कंड यानी कि फॉल्स स्मट जो में पाया जाने वाला रोग है, तो ये जो है नहीं है। झूठ कंड जो रोग है ये धान में पाया जाने वाला रोग है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, गेहूं पर पाए जाने वाले दो प्रमुख कवक रोग हैं। तो दो प्रमुख कवक रोग कौन सा है? काला कीट और स्मट, ठीक है, गेहूं पर पाए जाते हैं। करनाल बंट रोग है, तो करनाल बंट रोग कौन सा है? गेहूं फसल का रोग है, ठीक है, करनाल बंट रोग। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, धान का टुंगरू विषाणु प्रसारित होता है। तो धान का टुंगरू विषाणु प्रसारित कैसे होता है? हरी पत्ती के फुटके द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। इसमें जो है और पादप रोग फैलाते हैं, यानी कि कौन कौन से जो है पादप रोग फैलाते हैं ये हमें बताना है, ठीक है।
तो पक्षी भी फैलाती है, ठीक है, और उड़ती हुई उड़ती धूल भी फैलाती है, वर्षा भी फैलाती है, बहती हवा भी फैलाती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक दो तीन चार चारों। आलू में ब्लैक हार्ट का कारक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन की कमी, यानी कि आपने आलू में जो है श्यामल रंग का जो है भाग देखा होगा आपने, तो किसकी कमी से होता है? जब वो रूपांतरित होते रहता है, ठीक है, तो उस टाइम पे जो है ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, इस कारण से काला पड़ जाता है, ऑक्सीजन की कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, भिंडी में पित्त पर्ण सीरा की बीमारी होती है। तो भिंडी में पित्त पर्ण सीरा की बीमारी कैसे होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सफेद मक्खी से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, येलो वेन मोज़ेक गंभीर बीमारी है, तो किसकी बीमारी है ये? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भिंडी की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पंजी टिश्यू या स्पंजी ऊतक एक ऐसी गंभीर समस्या है जिसके कारण आम की जिस प्रजाति का निर्यात को प्रभावित हो रहा है वह है। तो यह रोग जो है किसमें पाया जाता है? स्पंजी टिश्यू वाला रोग। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अल्फांसो, जो कि एक आम की ही प्रजाति है उसमें ये पाया जाता है, ठीक है, अल्फांसो, ठीक है। तो ये था पादप जनित यानी कि पादपों में होने वाले रोगों के बारे में एमसीक्यू क्वेश्चन क्वेश्चन आंसर। इससे जो है इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो कि पूछे जा सकते हैं, ठीक है। और आपने टेबल भी देखा होगा, अगर क्वेश्चन में नहीं आया तो आप टेबल से भी याद कर सकते हैं, एक ना एक प्लांट रोग से क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो आज का सेशन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं, और ऐसे ही डेली इम्पोर्टेंट क्लासेस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में इम्पोर्टेंट जीके के साथ।